आज का हमारा टॉपिक है Torch Infection क्या होता है ये बच्चे लोगों में सबसे congenital infection होता है मतलब कि मोअम उसे ईंसे तřstill है हुए चै lui्युकसे कले मतलफ है कि इसे प्रिंफिक्टेइब हो जाती है और उनकेत होने से उनके बच्चे में इस एइनफ्टेइब का आखता है जिसकी वज़ा से neurological problem बच्चों में होती है जैसे cerebral palsy में prenatal cause में यह आता है उसी तरह कुछ-कुछ बच्चे जो यह होते हैं कि delayed milestone होता है या फिर social communication की problem होती है या फिर autistic बच्चे उन सब में यह infection common होता है torch infection देखते हैं torch infection क्या होता यह एक group of causative organism कहेंगा microorganism का होता है जिसमें T4 होता है toxoplasmosis ओ में अधर एजेंट्स आता जैसे syphilis varicella जोस्टर प्रो परवो वाइरस V19 rubella c4 cytomegalovirus h4 herpes simplex virus यह group of viruses यह मिल के torch infection इनको कहा जाता है combinedly एक नया वाइरस इसमें जुड़ा हुआ है रिशेंटली जी का वाइरस बोलते हैं उसको यह सब torch infection group के वाइरस तो यह क्या करते हैं कि mother में infect करते हैं mother को जब pregnant होती है mother और उसे mother की infection से बच्चे को infection लग जाता है और बच्चा जब यह होता है तो उसमें neurological problem अब देखते हैं sign and symptoms of torch infection हीपेटोस्प्लेनों मिगेली बच्चे में क्या होगा कि उसका लीवर स्प्लीन का साइज बड़ा होता है हीपेटोस्प्लेनों मिगेली इसकी वाज़ा से metabolic problem आएगी fever, lethargy, weakness type बच्चा एकदाम weakness type होगा weakness होगा उसको एदाम सुस्त सा पड़ा लेजी difficulty feeding उसको खाना पीना खाने में problem होती है anemia, hemoglobin करें कमी होगी, jaundice होता है chorio retinitis, pathophysiology, इसका physiology क्या होता है, pathology क्या होता है वो देखते हैं caused by in utero infection with one of the torch agents affects fetal development यह mother के uterus में किसी बीतरा का infection हो जाता है तो उससे बच्चे में infection फैल जाता है तो अब देखते हैं prevention कैसे किया जा सकता है तो क्या होता है first trimester में इसका screening test होता है, mother pregnant होती है, कोई भी lady pregnant होती है तो first trimester जो होता है, उसमें एक screening test कराया जाता है, उस screening test में doctor अपका diagnose करेगा, अगर torch infection लगा हुआ तो पता चलता है, तो वहां अगर यह हो जाता है, तो वहीं अगर उसका treatment कर दिया infection का pregnancy के time में ही, तो बच्चे में नहीं आ सकता है, संभावना कम हो जाते ही बच्चे में आने के तो prevent किया जा सकता है बच्चे को, नहीं तो फिर तो उसको infection लगता ही है diagnosis देखते है इसका क्या होता है, presence of IgM, immunoglobulin diagnosis, presence of immunoglobulin M and persistence of immunoglobulin G इसका test कराया जाता है, वह pathological test होता है, treatment में देखे, symptomatic treatment किया जाता है जैसा उसका यह रहेगा, किस-किस तरह का symptom आ रहा है, उसी ही साब से उसका treatment किया जाता है बच्चों में क्या होता है कि neurological deficit भी होता है, जैसे cerebral palsy में prenatal cause हो रहा था यह torch infection तो उसमें क्या होता है, नियुरोलोजिकल deficit हो जाती है, कुछ-कुछ प्रब्लम नियुरोलोजिकल प्रब्लम होती है, तो उसका उसके हिसाब से treatment किया जाता है